आप सब लोग इम्मीट है खरो आफियस से होंगे तो आज मैं आपका स्टीम चिकन बराना बताऊंगी गड़ में बहुत ही इजीली बन सकता है ठीक है जी उसके लिए जो हमें चीजें चाहिए वो हमारे पास यहां पर दही मजूद है दही इसमें यूज होगी दो से तीन टे पाउडर है मेरे पास यहां पर मेरे पास लेमन मुझूद है यह लेमन इसमें एड करेंगे एक से दो अधर टीक है जी एक अंडा इसमें यूज होगा यह मेरे पास अध्रक का पाउडर है यह इसमें वान टीस्पून यूज होगा और वान टीस्पून यह लेसन का पाउड सब्सक्राइब यह फैसरा मेरीनेड बड़ा़ा मेरेदे ताब सब्सक्राइब और difficilets 20 PMs सब्सक्राइब करके हम असब और मेरे पास मेरे का लगा ग्रमिकर क्षिए लगा है तुरिस को बिछते साने मैंने इसमें आट किया है, और इसके साथ ही मैंने इस में in Shelly Powder Half टेबल स्पून, ऑन साथ मैंने 1 तीज्वन चुट टे . और इसके साथ मैंने इसमें लुक साथ डुली पौडर हएद कोने waarn a vaagnares, अंदा हुआ है थोड़ी के साथ मैंने इसमें अड़ान मेरिनेेट करना सेके मेर अपाइट शूं मेर को इन इसमें करागे रग है कैंगे ठीक हैं फ्राइ निकालते जाएंगे इन पीस्स को जो हमने कि चीकन के ब्रेट सब्सक्राइब यहां के बनाइब सकते हैं इसके बाद हमने एक बोक लेनी है और इसमें यहां पर मैंने जो ओल है वो गरम करने के लिए रख दिया है यह ओल्मस्ट हमारा गर्म हो चका है अब हम इसमें one by one chicken pieces यह add करेंगे और इनको fry करते जाएंगे निकालते जाएंगे और उसके बाद हम इन pieces को रख कर steam देंगे steam में बाकी कर जो chicken है वो अच्छे तरीके से गल जाएगे और हमारा steam chicken ready हो जाएगा चले तो अब हम इसमें चिकन को add करते हैं कि अब हम इसमें हाफ डन हो जाएगा इसके बाद हम इसे steam देंगे और बहुत ही जबरदस्ता steam chicken हमारा ready हो जाएगा चले तो इसे fry करते हैं और निकालते जाते हैं यह देखें जी यह हमने fry करके निकाल लिया है one by one हम fry करते जाएगे और निकालते जाएगे इन chicken pieces को देखें मार्शला से अभी ही कितने ही tempting लग रहे हैं इसके बाद हम एक बोक ले लेंगे कोई भी बटन ले लीजिए खुला सा उसमें नीचे पानी डालेंगे ऊपर हम जाली रखेंगे कोई से भी जाली ले लेंगे ठीका जी रखेंगे उसके उपर यह चिकन हम प्लेस करें और यह मेरे पास स्टीमर मुझूद है ठीका जी यह इसमें प्लेस कर देंगे और इसके पर मैं यह वन बैवन जो हमने चिकन फ्राइ की है ठीका जी यह इसके उपर प्लेस करते जाएंगे ठीका जी इसके उपर प्लेस करते जाएंगे आप चाहें तो फोईल पेपर में भी इसको cover करके इसमें रख दे और इसको हम डख कर तो इसे slow flame पर cook कोने के लिए छोड़ देंगे ठीक है जी तक्रीबाँ एक ग्यांटे के लिए आदे ग्यांटे के लिए रख दे उसके बाद यह हमारा steam chicken रेडी हो जाएगा यह देखें यह मेरे पास aluminum foil के यह जार टाइप हैं ठीक है जी बॉक्सीज है मेरे पास ठीक है इसमें मैं यह प्लेस किया है मैंने यह chicken pieces और इसके उपर मैं foil paper लगाऊंगी और इनको मैं steam होने के लिए रख दूंगी देज़की में ठीक है जी तो अब इसके उपर foil करेंगे और इसको सारे को cover कर देंगे उपर से और इसको हम रख देंगे steamer में ठीक है जी तो मिलते हैं आप से एक से आदे गंटे के बाद और आपको दिखाते हैं कितने जबरदा steam हुए यह यह हमने foil लगा कर इसे रख दिया देज़की में नीचे पानी हमने अट किया हू कि अधर कर दो कि अधर मिलते हैं कि हम पानी हुए नीचे में बाहा हुए यह यहा थादाना कि हैंगे हैं से तो